तो हेले दोस्तों स्वागत है आपका हमारे इस यूटूब चैनल देखो टेक सफर पर दोस्तों आज के इस वीडियो में हमसे बात करेंगे न कि यह और टेल पेमिंट बैंक में हम किस तरह से अपना बैंक एड करते हैं क्या तरीका होता है हम इसी के बारे में आपको सारी क्या करना है हमें सबसे पहले ना यहां पर अपनी यह टिल पेमेंट बैंक अप्लिकेशन यहां पर एक आती है मतलब इसी का नाम है यह टिल थैंक्स यह टिल पेमेंट बैंक यह टिल रिचार्ड यह टिल का सारा सिस्टम इसी में है आप जैसे हैं पर सर्च करेंगे यह टिल पेमेंट बेंग यह यह अप्लिकेशन है जिसमें आइए हाल डाउंडर अप्लिकेशन है तेल थैंस रिचार्ज और पीआई सारह कुछ इसमें है हम इसे ओपन कर लेते हैं इसमें कैसे बैंक एड़ करना है आपको बताते हैं लॉगिन करना इसमें अपने मवाइल नंबर डाल लोग इन साने से हो जाएंगे ठीक है ना तो लोग इन होने के बाद आपके सामने ऐसा प्रोफाइल से आपके इसा प्रोफाइल नगे करना है आपका नाम मोबाईल नंबर आ जाएगा और बहुत सारी यहांपर बाते आज़री ठीक है आपको क्या करना है आयो बताते हैं यहां पर एक option ए bank profile का देए हम इस पर क्लिक करें तो एटल payment bank का है पर पुरा details आ जाता जैसे आप देख पारें ठीक है न तो मेरा already एटल payment bank इसमें done है ठीक है हम्में दूसरा कुछ यहां पे Add करना है तो हम यहां पर अपसन ऐध्याष्ट लिंक आपा है यहां पर इन ऐनीएТल प्रीट काँट के दिग तो भी करकर को । वही यहां से इसमेत भेज के । लिंक हो जाए एक देखिखिए हमारा मतलब इस तरह से हो गया अब आपका किस bank में खाता है बैंक चोच के Bent being तो हम ऐसे 주고 bank क्लिक कर लिए खडिक है अब हमारे सामने इस तरह से अह पर मेरा successful ad हो गया और goto home पे click कर देंगा हमारा bank add मिलेगा तो आपको बताना चाहूंगे आप पहली बार जैसे गूगल पर फोन पर चला रहे होंगे और उसके बार इसमें खाता एड करेंगे तो बीना कुछ मांगे आपसे आपका यहां पर एड हो जाएगा यदि आप पहली बार एड कर रहे होंगे तो आपको कुछ ATM का प्र स्काराइस किया दोस्तों बाकिया कांई कोई दिकत हो ना तो आप कमेंट बाक्स में करेंगा मैं आपका हहल्प करने का पूरा पूरा प्रयास करूंगा मिलते हैं किसी नए वीडियो मैं अपडेट के साथ तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिएगा अ डटब दो